बच्चों जैसा कि आपको इस टेबल में दिखाई दे रहा है कर्ता और क्या का मेल अर्थ सहित पहला है हमारा पुरुष पुरुष मैंने आपको बताई रखा है तीन होते हैं प्रथम पुरुष, मद्यम पुरुष और उत्तन पुरुष आज हम देखेंगे प्रथम पुरुष वचन तीन होते हैं एक वचन द्वीवचन और बहुचन प्रथम पुरुष यानि वह वेदो वे सब तो यहां दिखाई दे रहा है आपको सै पढ़ती सै यानि वह वह पढ़ता है तव पढ़ते हैं वे दो पढ़ती हैं ते पढ़ती वे सब पढ़ते हैं स्ट्रिलिंग में होगा तो सा पढ़ती ते पढ़ते हैं ता पढ़ती बच्चो पुछली कक्षा में हमने लटलकार की क्रियाएं लिखना सिखा था आज हम लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन का प्रियोग सीखेंगे उससे पहले हम एक बार फिर से लटलकार देखेंगे लटलकार के रूप कैसे चलते हैं? पठती, पठते हैं, पठनती, पठसी, पठते हैं, पठत, पठामी, पठावे, पठामे तो एक वचन भी क्या है हमारा? ती तो प्रथम पुरुष एक वचन के साथ क्या लगेगा हमारा? ती जैसे नम्ती, हस्ती, वद्ती, बृत्यती, गायती, लिखती, रख्षती, आदि अब हम प्रियोग जीखेंगे बाल के हैं नम्ती, बाल के हैं मिन्स लड़का नम्ती नमस्कार करता है मयू रहे, मयू रहे मिन्स मोर नरित्यती, नाचता है बोर, नाचता है नरह, नरह मिन्स होता है, आदमी हस्ती, हस्ता है सैनिक है, सैनिक रक्षित्ती, रक्ष मिन्स होता है, रक्षा करना तो रक्षती रक्षा करता है सैनिक रक्षा करता है केशव है केशव खादती खाता है सी हैं शेर गर्जती दहाडता है या गरसता है शेर दहाडता है एशे है एशे में नो तह यह है कैमी कौन अस्ती है यह कौन है एशे यह है मरीगे है हीरन अस्ति है, यह हिरन है मरिगे है, हिरन धावती दौडता है हिरन दौडता है एशे यह है कै कौन अस्ति है यह कौन है एशे छात्रे अस्ति एश है यह चात्र है चात्र अस्ति है सै वह पठती पड़ता है वह पड़ता है हम देखेंगे प्रथम पुरुष एक वचन का इस्त्री निम के साथ प्रयोग अजा अजा मिन बकरी चर्ती चर्ती है बाली का लड़की हस्ती है लड़की हस्ती है वर्ति का बत्तक तर्ती तैर्ती है बत्तक तैर्ती है कली का कली का मिन्स कली विक्सती खिलती है चटका चिडिया उजती चह चहाती है महिला पचती पकाती है एशा यहे का कौन अस्ती है यहे कौन है एशा यहे राधा राधा अस्ती है यहे राधा है सा वहे नरित्यती नाचती है वहे नाचती है एशा यहे का कौन अस्ती है यहे कौन है एशा यहे बृधा यानि बूड़ी महिला या बूड़ी इस्ती है यहे बूड़ी आरत है सा वहे तिश्ठती बैठती है वहे बैठती है हम देखेंगे प्रथम पुरुष एक वचन नपुन सक्लिंग के साथ फलम फल पत्ती गिरता है यानम यानम में बाड़ी या वाहन चलती चलता है वाड़ी चलती है यवान चलता है एतत वस्त्रम अस्ती एतत यहे वस्त्रम कपड़ा अस्ती है यहे खपड़ा है पुश्पम फूल विक्सती खिलता है फूल खिलता है एतत यहे उद्यानम बगीचा अस्ती है यहे बगीचा है पत्रम पत्ता पत्ती गिरता है पत्ता गिरता है एतत यहे किम क्या अस्ती है यहे क्या है एतत चक्रम अस्ति एतत यह चक्रम पहिया अस्ति है यह पहिया है तत वह ब्रम्ति गूमता है वह गूमता है एतत यह किम क्या अस्ति है यह क्या है एतत यह विमानम हवाई जहाज अस्ति है यह हवाई जहाज है तत वह उत्पतती उड़ता है वह उड़ता है अब हम अभ्यास देखेंगे प्रश्ण एक कोश्चक में दी गई धातूं के उचित रोग द्वारा रिक्त स्थान बरिये जैसा कि हमने लटलकार प्रथम पूरुष्ष का प्रयोग सीखा है एकवचन का बाल के है खाद से बना खादती मयूरह नरित नरित से बनेगा नरित्यती अश्वह धाव धाव से बनेगा धावती चक्रम ब्रम ब्रहम से बनेगा ब्रहमती चक्रम ब्रहमती अजा चर चरती पत्रम पत पत्ती वर्ति कहें तर्टी तर्टी शैनी के है रक्ष रक्षती प्रश्मर दो देखेंगे उचित करता द्वारा देखत स्थान भरिए यहां क्रिया दे हुई है क्रिया के अकॉर्डिंग हम लोग करता भरेंगे पहले में डैश विक्सती एक वचन है क्या खिलता है तो एक वचन के लिए पुश्पम डैश नृत्यती कन्या डैश कर्शती क्रिश कह एक किसान डैश वदती नरहे डैश पतती माला अब हम देखेंगे प्रश्न तीन निम्लिरी खित को एक वचन में बदलिए बवचन में दिये हुए हैं शब्द इनने हमें एक वचन में बदलना है पत्राणी एक वचन हुगा पत्रम नरहा एक वचन नरह कमलाणी एक वचन में बदलना है कमलम शाखह एक वचन शाखह अब हम देखेंगे प्रश्न चार निम्लिकेट पदों में मूल धातू का उलेक किसी है चर्ती मूलधातू है चर्व, गच्छती की मूलधातू गम, क्योंकि गम किस में बिदलता है गच्छ में, नित्यती नित्थ, स्मर्ती स्म्री, पच्छती पच्छ, देखेंगे फ्रेश्म पांच, सही विकल्प चुनिये, पत्राणी, भौवचन है, तो क्रिया भी भौवचन की लगेगी, पतंती, पत्ते, पत्ती, तो क्या हैगा, पतंती, मयूरे, एक मोर है तो नित्यती, वस्त्रे, ध्वीवचन है, तो क्या हैगा, स्ते, क्योंकि अस्ती, स्ते, संती, तो ध्वीवचन में स्ते आता है, महिले, प हजसी